नमस्कार दोस्तों, तो आज मैं आपसे बात करने वाला हूं algo trading software के बारे में। तो पहले भी मैं इसके ऊपर तीन से चार वीडियो बना चुका हूं, तो ये मेरा पांचवा पार्ट है इस सॉफ्टवेयर का। तो इस सॉफ्टवेयर में बेसिकली आज मैं बताने वाला हूं इसके कुछ अपडेट्स के बारे में। तो बेसिकली तीन मेजर अपडेट्स हैं इसके, जो कि मैं आपसे इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। तो बने रहिए वीडियो में हमारे साथ, और जो लोग नए हैं चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो आप लोग मिस ना करें। तो चलिए हम अपना वीडियो शुरू करते हैं। सो ये गया हम अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो मैंने robomatic software का जो वेब पेज है वो खोल रखा है। तो यहाँ पे सबसे पहली जो अपडेट है वो है साइन अप को लेके। वैसे ये पुरानी अपडेट है काफ़ी, लेकिन इस अपडेट को मैं इस वीडियो में बता रहा हूँ क्योंकि पहले मैंने इसे नहीं बताया है। कई लोगों का कॉल आता है कि सर हमें इसका डेमो चाहिए, सॉफ्टवेयर दिखता कैसा है, इसको हम यूज़ कैसे कर सकते हैं, तो ये सब कुछ। तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है। सबसे पहले यहाँ देखेंगे आप साइन अप का ऑप्शन आ रहा है, इस साइन अप के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। अब इसके अंदर आपको क्या कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आपको अपना नाम दे देना है और यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस डाल देना है, जो भी ईमेल एड्रेस है आपका। यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर डाल देना है अपना, जो भी मोबाइल नंबर आपका है। और यहाँ पे आपको सोर्स सेलेक्ट कर लेना है कि आपको इस सॉफ्टवेयर के बारे में कहाँ से पता लगा, यूट्यूब चैनल से पता लगा, फेसबुक से पता लगा, डायरेक्ट आपको किसी वेबसाइट से पता लगा, या फिर कैसे पता लगा। तो यहाँ पे आप समझ लो आपको यूट्यूब से पता लगा, क्योंकि मेनली सॉफ्टवेयर जो है यूट्यूब पे ही है अभी। तो यूट्यूब आपने क्लिक कर लिया और इसको आप रजिस्टर कर लेंगे। जैसे ही आप इसको रजिस्टर के ऊपर क्लिक करेंगे तो जो आपकी यहाँ पे गिवन ईमेल आईडी दी गई होगी उस ईमेल आईडी पे आपको इसका आईडी और पासवर्ड आपको मिल जाएगा। अब उस आईडी पासवर्ड से आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे आपने जाना है robomatic की साइट के ऊपर और यहाँ पे आपको साइन इन करना है। और साइन इन के अंदर आपको यहाँ पे वो यूज़र आईडी और नीचे वो पासवर्ड डाल के यहाँ पे लॉगिन करना है। तो जैसे कि मेरा आईडी है ये वाला, इसको मैंने पहले से यहाँ पे सेव कर रखा है और यहाँ पे मुझे पासवर्ड डालना है और एंटर। तो यहाँ पे आप देखेंगे हमारे पास दो ऑप्शन आते हैं यहाँ पे, कनेक्ट टू zerodha और कनेक्ट टू alice blue का। तो सिंपली मुझे आपको सिस्टम दिखाना है कैसा है, तो मैं यहाँ पे भी कनेक्ट नहीं करने वाला हूँ। सिंपली एक्सप्लोर पोर्टल करता हूँ मैं यहाँ पे। ओके, सो अब यहाँ पे देखिए जो दूसरी अपडेट हमारे सामने है वो है बैक टेस्ट को लेकर। तो बैक टेस्ट में जैसे ही हम क्रिएट बैक टेस्ट के ऊपर जाते हैं आपके, तो यहाँ पे देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ। पहले सेगमेंट हमने सेलेक्ट कर लिया एनएससी, स्क्रिप्ट समझ लीजिए हमने स्टेट बैंक कर ली, State Bank of India. Quantity, अब क्वांटिटी के अंदर आप समझ लीजिए यहाँ पे आपने 2000 डाल दिया और यहाँ पे ऐड स्क्रिप्ट कर लिया आपने। ओके, अब इसके बाद यहाँ पे आपको मैं आपको मंथ दिखा देता हूँ, कोई भी मंथ डाल दीजिए, मैं फरवरी से स्टार्ट कर लेता हूँ। फरवरी से लेके अब के मार्च तक का मैं कर लेता हूँ। और इंडिकेटर हमने कर लिया यहाँ पे टीआरबीओ।
अब जो लोग नए चैनल पे उनको बता दूं टीआरबीओ है, असल में ब्रेकआउट स्ट्रेटजी है ये, टाइम रेंज ब्रेकआउट। अब ओआरबी और टीआरबीओ में कई लोग फर्क पूछते हैं कि सर क्या है। ओआरबी होती है आपकी ओपनिंग रेंज ब्रेकआउट, मतलब कि नौ पंद्रह से जो कैंडल स्टार्ट होती है, और टीआरबीओ में आपकी ज़रूरी नहीं कि आप नौ पंद्रह स्टार्ट करें, आप लोग बीच के किसी टाइम फ्रेम के ऊपर भी अपना ब्रेकआउट यूज़ कर सकते हैं। जैसे यहाँ देख रहे हैं आप तो दस पंद्रह से लेके ग्यारह पंद्रह ये बीच का टाइम फ्रेम है आपका, बीच की कैंडल है कोई, तो इस कैंडल का एक घंटे की दूसरी कैंडल है, नाइन फिफ्टीन टू टेन फिफ्टीन पहली कैंडल होती है और टेन फिफ्टीन टू इलेवन फिफ्टीन आपकी दूसरी कैंडल हो गई, जो कि डिफॉल्ट है इसके अंदर। अब यहाँ पे बफर साइज ये सब कुछ मैं आपको पहली वीडियो में बता चुका हूँ, तो यहाँ बताने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे मैं सिंपली आपको अपडेट के बारे में बताऊंगा। अब देखिए यहाँ पे जो आपकी अपडेट है वो है असल में इस चीज़ को लेके रिस्क पर ट्रेड। यहाँ पे आप देखेंगे तो ये नया फीचर यहाँ पे एडअप हुआ है रिस्क पर ट्रेड का। तो अब देखिए जैसे कि यहाँ पे आपने मैक्सिमम ट्रेड रखी है चार, और आपको नहीं पता कि आपको, चलो मैं पहले आपको वैसे ही बैक टेस्ट करके दिखाता हूँ। यहाँ पे जैसे जीरो है तो मैं आपको यहाँ पे जरा बैक टेस्ट करके दिखाता हूँ एक बार। तो यहाँ पे आप देखेंगे आपका जो रिजल्ट है वो लगभग एक लाख रुपए का आया है। तो अब समझ लीजिए आपको एक ट्रेड के ऊपर अपना एक हज़ार से ऊपर का लॉस नहीं लेना है। मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू बता रहा हूँ, सिर्फ एग्जाम्पल के लिए आपने समझ लीजिए यहाँ पे एक हज़ार भर दिया, ओके। तो अब यहाँ पे क्या करना पड़ता है आपको, पहले क्या करना पड़ता था कि आपको क्वांटिटी आपके स्टॉप लॉस के हिसाब से डिफाइन करनी पड़ती थी, और ये ब्रेकआउट स्ट्रेटजी है तो इसके अंदर कभी आपकी रेंज छोटी कभी आपकी रेंज बड़ी। तो क्या होता था कि आपका जो एसएल है वो कभी आपको मैं दिखा देता हूँ एक बार, वो कभी आप देखिए एक सौ इकसठ रुपये का है, तो कभी आपका छत्तीस सौ रुपये का, कभी आपका पाँच हज़ार रुपये का है, कभी आपका अट्ठाईस सौ का है, कभी आपका पाँच हज़ार देखिए पाँच हज़ार, तीन हज़ार, उन्नीस सौ, पैंतालीस सौ, तो इस तरह से है। यहाँ देखिए यहाँ तो नौ हज़ार का है। तो समझ लीजिए आपने इसको डिफाइन कर दिया कि मेरा अब एवरेज देखिए, एवरेज आपका लगभग है तीन हज़ार का, तीन हज़ार छः सौ का। तो मैंने समझ लीजिए यहाँ पे तीन हज़ार छः सौ का मैंने यहाँ पे लॉस डाल दिया पर ट्रेड, तो और इसको मैंने कर दिया बैक टेस्ट यहाँ पे। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो मेरे को कोई भी जहाँ पे भी आप देखेंगे तो थर्टी सेवन हंड्रेड से ज़्यादा, सॉरी जो भी थर्टी सेवन या थर्टी सिक्स मैंने भरा है उससे आसपास से ज़्यादा आपको लॉस देखने को नहीं मिलेगा। ये देखिए यहाँ पे फोर्टी टू है क्योंकि यहाँ पे पूरे दिन में एक ही ट्रेड हुआ है। चार तारीख को आप देख रहे हैं पूरा दिन कोई स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ है, इसलिए आपका जो ये है सिर्फ और सिर्फ फोर्टी टू रुपीज़ आपको लॉस दिखा रहा है। अब अगला दिन देखेंगे आप पाँच तारीख को, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो सैंतीस सौ का लॉस हुआ है और उसके बाद फिर अड़तीस सौ का प्रॉफिट हुआ है। प्रॉफिट के हमने अनलिमिटेड छोड़ रखा है, सॉरी टारगेट चार छोड़ा हुआ है, हम चालीस कर देते हैं। चलिए कोई बात नहीं, तो बैक टेस्ट हो गया है, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे आप देखिए आपको छत्तीस सौ सैंतीस सौ से ज़्यादा आपको लॉस देखने को नहीं मिले। जैसे पहले आपको पाँच हज़ार नौ हज़ार देखने के लिए मिल रहा था, ये देखिए छत्तीस सौ, छत्तीस सौ इक्यासी, ये देखिए thirty seven hundred, thirty seven hundred, thirty seven hundred, आपको कहीं पे भी इससे ऊपर लॉस आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। यहाँ पे भी एक ही ट्रेड हुआ होगा पूरे दिन में, ये देखिए एक ही ट्रेड हुआ है इसलिए सिक्स हंड्रेड का लॉस है। अब यहाँ पे भी एक ही ट्रेड है, यहाँ पे देखिए थर्टी सिक्स, यहाँ देखिए नाइन नाइन्टी टू आया, एक ही ट्रेड होगा।
ये अच्छा ओके ठीक है, दूसरा ट्रेड असल में पहला ट्रेड का एसएल हुआ, लेकिन दूसरे ट्रेड का एसएल नहीं हुआ, ये डे एंड तक आपका चला है। तो इसी तरह से आप देख सकते हैं। तो रिस्क पर ट्रेड में आपका क्या है कि आपको quantity भरने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे जैसे मैंने 2000 quantity भरी है तो इस quantity का मतलब नहीं है कोई। यहाँ पे अपने आप देखेंगे आप तो quantity कभी 1125 ले रहा है, कभी ये 519 ले रहा है, कभी ये 1306 ले रहा है, कभी आपका 367 ले रहा है। तो टोटल quantity आप देखेंगे यहाँ पे हुई है ट्रेड आपकी 57,675, जिसके अंदर कि आपका रिस्क जो है वो डिफाइन है। अब इसी को अगर हम यहाँ पे कुछ भी नहीं भरते हैं, यहाँ पे मैं ज़ीरो भर देता हूँ, तो आपकी जो quantity है 2000 लेने लगेगा पर ट्रेड। तो यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। तो अब यहाँ देखिए आपका यहाँ पे 57,000 था, यहाँ पे 78,000 टोटल quantity हो गई है आपकी, क्योंकि 2000 के हिसाब से चली है। और हर ट्रेड में आप देखेंगे यहाँ quantity आपकी 2000 ही है। हर ट्रेड में आप देखेंगे 2000, 2000, 2000, 2000, 2000। तो जिन लोगों को रिस्क मैनेजमेंट का था, जो लोग पूछते थे सर इसमें रिस्क मैनेज कैसे होगा कि मैंने अगर एक दिन में सिर्फ पाँच सौ रुपये का लॉस ही लेना है या फिर मुझे पाँच हज़ार का लॉस ही लेना है, तो मैं उसे कैसे डिफाइन कर पाऊंगा। तो उसके लिए ये फीचर आपके लिए यहाँ पे आ गया है अब रिस्क पर ट्रेड का। यहाँ पे आप रिस्क पर ट्रेड यहाँ पे डाल सकते हैं, तो आपको एक ऐसा जो भी होगा उसके अंदर इससे ज़्यादा लॉस आपका नहीं होगा। तो अब चलते हैं हम इसके तीसरे फीचर की तरफ। तो अब मैं चलता हूँ स्ट्रेटजी के अंदर, कॉन्फ़िगर स्ट्रेटजी के अंदर, और यहाँ पे आप लोगों को एक फीचर दिखेगा जो कि है ग्लोबल एग्जिट रूल। अब ये चीज़ क्या है, अब देखिए जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः, मेरी छः स्क्रिप्ट्स लग रखी हैं। तो हम जब ट्रेडिंग कर रहे होते हैं हमें दिखता है कई बार हमारा जो लॉस है वो पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार, और जो प्रॉफिट भी है वो भी पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार, दस हज़ार, एक लाख तक पहुँचता है। लेकिन हमें क्या होता है कि हम बुकिंग नहीं कर पाते। हमें, हमें दिमाग में तो होता है कि हमारा इतना लॉस हो जाए या इतना प्रॉफिट हो जाए तो हमें इसमें से निकलना है। मतलब कि आपका कोई एसएल हिट हुआ है या नहीं हुआ है, कुछ स्क्रिप्ट्स का आपका एसएल हिट हुआ होगा, कुछ स्क्रिप्ट्स आपकी प्रॉफिट में चल रही होंगी। तो इसमें करना क्या है आपको, सिंपली देखिए यहाँ पे एक कॉलम है एग्जिट टोटल लॉस और यह है exit all when total profit M to M reach. अब यहाँ पे जैसे समझ लीजिए मैंने यहाँ पे 500 भर दिया और यहाँ पे मैंने 500 भर दिया। अब ये वन रेशो वन हो गया। अब जैसे ही जो आपका एम टू एम चल रहा होता है लाइव मार्केट के अंदर, जैसे ही वो चीज़ आपकी 500 को टच करती है माइनस के अंदर, मतलब रेड के अंदर, तो ये जितनी भी पोजीशन है आपकी वो स्क्वायर ऑफ हो जाएंगी और आपका रोबो ऑटोमेटिकली स्टॉप हो जाएगा। और दूसरा कंडीशन है कि अगर आपका ग्रीन के अंदर आपको 500 दिखता है तो सेम टू सेम कंडीशन, सारी पोजीशन एग्जिट और आप मार्केट से बाहर, और आपका जो रोबो है वो ये ऑटोमेटिकली स्टॉप कर देगा। इसी को अगर आप 5000 कर देते हैं तो वही बात है कि जैसे ही 5000 का प्रॉफिट दिखेगा और 500 का लॉस इसमें से जो भी इसको पहले दिखेगा वहाँ पे ये रोबो खुद ब खुद सारी पोजीशन एग्जिट कर देगा। तो इसका हमें असल में फ़ायदा क्या होता है, इसका फ़ायदा जो लोग यूज़ कर रहे हैं रोबो उन लोगों को पता है, और बाकी जो लोग देख रहे हैं इस वीडियो को आप लोगों को समझ तब आ जाएगा जब आप इस रोबो को यूज़ करेंगे, तब आपको पता लगेगा लाइव मार्केट में किस तरह से जो आपका एम टू एम है उसकी फ्लक्चुएशंस होती हैं, और उस फ्लक्चुएशंस के अंदर आपको अगर प्रॉफिट बुक करना है अपना तो किस तरह से आप सारी पोजीशन को एक साथ एग्जिट करके बुक कर सकते हैं। तो वहाँ पे ये आपको काम आने वाला है। तो कई क्लाइंट्स की हमारी रिक्वेस्ट भी थी कि सर ऐसा एक फीचर चाहिए जिसके अंदर कि हमें हमें स्क्रीन ना देखनी पड़े कि हमें कब बुकिंग करनी है स्क्रीन ना देखें, हम सिर्फ उसमें प्रॉफिट या लॉस भर दें कि जैसे इतना प्रॉफिट या लॉस मिले हम खुद ब खुद वहाँ से एग्जिट हो जाएं, हमें कुछ और सोचना ना पड़े। तो ये थर्ड अपडेट थी robomatic की तरफ से। सो, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आगे आने वाली सारी वीडियोस आप लोग मिस ना करें। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए बैकटेस्ट के साथ या फिर एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।